Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की Microsoft Excel में खास क्या है? क्या सिखा रहा हूँ? दियान से समझिए यहाँ पर लिखा हुआ है नाम, अब ये नाम की लिस्ट जो है, छोटी है यहाँ पर लेकिन आपके पास ऐसी बहुत बड़ी रेंज हो सकती है हो सकता है कि आपके पास काफी बड़ी रेंज हो तो ऐसे कंडिशन में दिक्कत ये हो जाती है कि हम को अगर रिप्लेस करना हो लाइक अगर आपको first name रिप्लेस करना हो, last name रिप्लेस करना हो ठीक है, title को replace करना हो या किसी भी चीज को replace करना हो तो suppose करिए, यहाँ पर हमें replace करना है title को, यानि कि सूरज लिखा हुआ तिवारी को replace करना है, sing को replace करना है यहाँ तो एक एक करके कीजिए, यह बड़ा मुश्किल काम है, नहीं तो एक shortcut की प्रेस कीजिए, control F, बस control F प्रेस कर दीजिए, और यहाँ पर आपको क्या type करना है replace पर जाना, यह replace देख रहा है यहाँ पर चले जाए, find what दिया हुआ है और यह replace with दिया हुआ, यहाँ पर यह जो देख रहा है, find what, यहाँ पर आपको एक बर gap देना है, एक बर gap दे दिया यहाँ पर लगा यह into का shine, into multiply वाला shine जो होता है, वह यह आपको लगा देना है, काम हो गया है, ठीक है चलिए, यह replace all पर करते हैं click जैसे ही replace all पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह जो name वाली range लिखी हो यह इसमें रिखेंगे, यह जादू होगा, तो जैसे replace all पर क्लिक किया, तो जितना भी last name था, वो सारा हट गया आपने आप, ठीक है यह बहुत ही सांदर ट्रिक है, कैसी लगी यह ट्रिक, comment box में बताइएगा, चैनल को subscribe ने किया, तो चैनल को subscribe करिएगा थैंक यू पर वाचिं दिस वीडियो